बेली पार थाना अंतरगत चारपानी स्वाड़ाम्या आपसी विवाद में ग्राम प्रधान उपेंदर शर्मा द्वारा समझाय बुझाय जाने पर दूसरे पक्ष के लोगों ने हमला बोल दिया जिसमें ग्राम प्रधान और उनके भती जी घायल हो गए पुलिस ने घटना के सूचना मिलते ही मौके पर पहुचकर मुकदमा पंजगरत करते हुए आरोपियों की तलाश में जुड़ गई है इस संबन में सिटिवान समभादाता से बायत करते हुए पुलिस अदिक्षक दक्षडी अरोण कुमार सिंग ने बता है यह थाना बेली पार के चार पानी सुवड़ा गाउं का मामला है बच्चों बच्चों में कुछ हाट्टाक्स होई थे दोनों दूसरे के परचित थे मित्र थे इसी नाते प्रधान ने समझाने के उद्धिस जाके बच्चों को कहा कि जब आपस में साथ रहना थे कल लाई भीड़ाई करते हैं इस पे दूसरा पक्ष आप रोशित हो गया और उनने प्रधान के प्रधान के बतीजे पे हमला कर दिया तत्काल इसमें अब्योग पंजिकित कर लिया गया है प्रीडिकों का मेडिकल परिक्शन करा दिया गया है और अतिशिख इनकी गिरफ्तारी की जाएगी क्योंकि ये जानबूश करके इस तरह से प्रधान के उपर हमला किया गया है जबकि प्रधान ने सिर्फ समझाने का काम किया